हलो दोस्तों, क्या आप चाहते हो कि what's up में बिना blue tick हुए आप message पढ़ सको या आप जानते हो किस तरह से whats up का blue tick hide किया जाता है अगर आप नहीं जानते हो तो यह video आप लाज तक देखो आपको सारी जानकारी दी जाएगी बिना blue tick हुए WhatsApp में message कैसे पढ़ा जाता है इसी बारे में आज ये वीडियो बनाया जा रहा है जिसको देखने के बाद आपको समझ में आ जाए किस तरह से blue tick hide किया जाता है तो hello guys, मेरा नाम है राजा और आप देख रहे Take Laundry YouTube channel चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं WhatsApp में जाएंगे सबसे पहले यहां उपर में देखिए 3 dot दिया हुआ इस पे क्लिक करेंगे Settings में जाएंगे Account में जाएंगे Privacy में जाएंगे यहां देखिए Read Receipt दिया हुआ यह option है जिसको off करते ही आप WhatsApp का blue tick hide हो जाएगा जो भी message आएगा पढ़ोगे सामने वाले को सिफ double tick दिखाई देगा blue tick दिखाई नहीं देगा चलिए वो कैसे होता आपको दिखाते हैं इसको off कर देंगे Read Receipt का option हमने off कर दिया है अब इस WhatsApp को हम बंद कर देंगे और एक message करेंगे अपने दूसरे WhatsApp से तो यह है मैरा दूसरा WhatsApp करेंगे हाई करेंगे हाई का message यह मैंने message भेज दिया यहाँ देखिए double tick हो गया है message आ गया हमारा अब वो WhatsApp open करके हम message पढ़ेंगे यह message मैंने पढ़ लिया यहाँ पर देखिए message आया हाई का यह मैंने पढ़ लिया अब इसको हम बंद कर देंगे यह WhatsApp को यह WhatsApp open करता हूँ जिससे मैंने message किया था अनु टेली नौर को मैंने message किया था इसको open करेंगे यहाँ पर देखिए हाई का message आया हुआ है और यह सिर्फ डबल टिक हुआ है ब्लू टिक नहीं हुआ तो देखा आपने किस तरह से आप WhatsApp के ब्लू टिक को हाइट कर सकते हो बहुत ही इसी है बहुत ही आसान है तो दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जबर बताए वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब कर लें हमारे जो यूट्यूब की छोटी सफैमिली है उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को देखें आप हमारे वीडियो को नहीं देख रहे है तो ये मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा है तो प्लीज आप लोगों इसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे वीडियो को देखें ताकि मेरे वीडियो की रीच बढ़े और मुझे मॉल्टिविशन मिले मैं और अच्छे च्छे वीडियो बना सकूँ तो आज के लिए पर से इतना है थेंक यू